नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का खास ज्योतिष राष्ट्र के एस्ट्रो एक्सपेरिमेंट। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. पीला धागा कैसे chamatkar करता है, धागा और पीला रंग, इसका आज हम प्रयोग बताएंगे। लेकिन पीला धागा आप सफ़ेद धागे को हल्दी से रंग कर बनाइएगा, प्रभाव बढ़ जाएगा। इसका लाभ हम धन की दृष्टि से कर रहे हैं। अगर आपके पास पैसे की आमदनी खूब है लेकिन बरकत न दिखे, धन का सही जगह संचय होकर के प्रयोग न दिखे, तो ऐसे धन का कोई मोल नहीं। आपके घर में महीने के लाख, डेढ़ लाख, दो लाख आ रहे हैं, चाहे नौकरी से या बिजनेस से। हम बहुत मिनिमम लेके चलते हैं, इतना तो हर घर में आजकल आता है लगभग, जनरल जहां एक दो लोग कमाने वाले हैं। और इस धन का अच्छी जगह इस्तेमाल होता है तो बहुत अच्छा, लेकिन आया और फिर आप महीने के अंत तक कर्ज में है, दो चार हजार देनदारी बढ़ गई है, तो उसे कहते हैं कि धन में बरकत नहीं है, उन्नति नहीं है, बढ़ोतरी नहीं है। मित्रों, यह आपकी कुंडली में पीड़ित बृहस्पति के कारण ही होता है। ये बहुत बड़ा सूत्र दे रहा हूं कि धन में बरकत पीड़ित बृहस्पति के कारण नहीं होता, बढ़ेगा ही नहीं पैसा। लाख आया खर्चा और दस हजार का कर्जा। अब आप कहेंगे कैसे? मित्रों, नाइन्थ और ट्वेल्थ हाउस का नैसर्गिक कारक इन्हीं के पास है। ट्वेल्थ हाउस लाभ का लाभ होता है, पीड़ित हुआ तो लाभ का लाभ एकादश से द्वितीय, लाभ का बैंक बैलेंस, ट्वेल्थ हाउस लाभ का एकादश से द्वितीय, लाभ का बैंक बैलेंस। और बृहस्पति के पास एक और घर होता है नाइन्थ हाउस, अर्थात आपके भाग्य को भी ये परिष्कृत कर चमत्कृत करते हैं, पॉलिश करते हैं, आपको आश्चर्य में डालते हैं। तो अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति पीड़ित है तो इसी वजह से बरकत नहीं हो रही है। अब हम आपको प्रयोग बताते हैं। आप एक सफ़ेद धागा ले लीजिए जिसकी लंबाई आपके शरीर के बराबर हो। आप जितनी लंबाई के हैं, जितना आपकी जितनी हाइट है, उसके बराबर सफ़ेद धागा लीजिए और पीतल की कटोरी में, पीतल की कटोरी में हल्दी घोलकर धागे को उसमें रंग लीजिए और फिर सुखा लीजिए। सुखाने के उपरांत इस धागे पर रनिंग वर्ष जितना गांठ लगा दीजिए, रनिंग वर्ष जितना गांठ लगा दीजिए सुखाने के बाद, और रनिंग वर्ष जितना गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिए। अब अब आप कहेंगे कि बृहस्पति में गायत्री कैसे? नाइन्थ से नाइन्थ का कारक, पंचम भाव का कारक सूर्य और गायत्री मंत्र के देवता सूर्य, इसलिए गायत्री मंत्र का जाप। मतलब हम घुमा फिरा के मजबूत गुरु को ही कर रहे हैं ज्योतिषीय अंदाज में, ज्योतिषीय तर्क के साथ। तो जितनी आपकी अवस्था है उतने आप गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिए और फिर इस धागे को ले जाकर केले के पौधे के नीचे जो जड़ है उसमें बांध दीजिए, घर आ जाइए। अब दो तीन प्रश्न आपके जैसे जनरल करते हैं आप लोग कि किस, इसे कब करना है, किसी भी दिन करना है, कितनी दफा करना है, एक बार करना है, किस समय करना है, किसी भी समय करना है, खाली पेट करना है कि भरा पेट करना है, मर्जी आपकी। कोई मंत्र भी जपना है, बिल्कुल भी नहीं जपना है। कोई देखे टोके तो क्या टोक लगता है, एकदम नहीं लगना है, जो मर्जी छाती ठोक के करिए। परहेज कोई, नो पत्थर and no non veg, full stop, काम खत्म। और कोई क्वेश्चन नहीं? <laughs> चलिए विदा लेते हैं। आ, कर सकते हैं आप विशेष रूप से सरस्वती औरा महायज्ञ का हिस्सा बनकर अपने बच्चों के लिए सरस्वती औरा कवच मंगवा सकते हैं। पूरा वर्ष उनके शिक्षा में एक बेहतरीन योगदान दे देंगे। हम हर उससे कहेंगे, माता पिता से, भाई बहन से, जो भी शिक्षा से जुड़ा है यह प्रयोग जरूर करें। तीन फरवरी से पाँच फरवरी सरस्वती औरा महायज्ञ। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे। एक प्रश्न और आता है, एक बार में फायदा ना हो तो दोबारा कब करें? <laughs> अगली पूर्णिमा के दिन। नमस्कार।